नमस्कार दोस्तों, इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग zerodha Kite के एक नए update के बारे में बात करने वाले हैं। यह जो update है यह zerodha वेब वर्जन के लिए पहले से ही उपलब्ध करवा दिया गया है और जिस update के बारे में अभी वीडियो में हम लोग आगे बात करेंगे यह update अभी बीटा वर्जन के यूजर्स के लिए अवेलेबल है। तो क्योंकि मैं बीटा वर्जन यूज़ करता हूँ zerodha Kite का, तो मेरे पास थोड़ा सा update पहले आ जाता है, तो ये वीडियो मैं इसीलिए बना रहा हूँ जो कि आपको भी मालूम चल पाए कि आपको फ्यूचर में कौन सा update मिलने वाला है zerodha की ओर से। और ये जो update है इसके बारे में आप लोग कमेंट में बताइएगा कि आपको ये update पसंद आया या नहीं पसंद आया, या इसके बारे में आप न्यूट्रल हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और चलते हैं सबसे पहले अपने मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डर पर। तो चलिए अभी हम स्क्रीन रिकॉर्डर पर पहुंच गए हैं और चलते हैं इस प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर मैंने टिक कर दिया, उसके बाद में यहाँ पर जो लिखा है ना ये वी, यहाँ पर मैं कर देता हूँ क्लिक। उसके बाद मैं जाता हूँ मैनेज ऐप्स एंड डिवाइसेस में, यहाँ पर जो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर चलिए मैं कर देता हूँ क्लिक। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में हम जाते हैं मैनेज में। दरअसल ये मैं बार बार इसलिए बताता हूँ क्योंकि हो सकता है पहली बार आप इस वीडियो को देख रहे हो तो लोगों को दिक्कत आए, बहुत से लोगों को दिक्कत आती है, उन्हें मालूम ही नहीं चल पाता कि कहाँ से हमें update करना है, इसलिए मैं ये बार बार बताता हूँ। तो यहाँ पर मैनेज में जाते हैं। अब कहाँ पे जाएंगे, अपडेट्स अवेलेबल पे, यहाँ पर क्लिक करते हैं। इसके बाद में जो ये ऐप हमारे दिख रहे हैं अभी आपके सामने, इन सारे के update आ चुके हैं। तो अभी हम ये zerodha Kite का जो update है यहाँ पर करते हैं क्लिक और देखते हैं क्या है। तो यहाँ पर इन्होंने बता रखा है एडेड Omnisearch फीचर। अब भैया Omnisearch क्या है मुझे नहीं मालूम है, अभी update करेंगे तो हम लोग आगे देखेंगे। और दूसरा है बग फिक्सेस एंड इन्हेंसमेंट, ठीक है। तो अभी इसको हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पर करेंगे ऐसे क्लिक और क्लिक करने के बाद में सिंपली यहाँ पर कर लेंगे update. और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा काइट बाय zerodha का ये मेरा बीटा वर्जन है, ठीक है। तो अभी ये हमारा जो ऐप है ये update हो रहा है। update होने के बाद में ये हमारा इंस्टॉलिंग दिखा रहा है आपके सामने, ये होकर के आ रहा होगा। तो अभी हम थोड़ा सा वेट करते हैं और उसको हो जाने देते हैं। तो अभी जो हमारा ये ऐप है ये update हो करके फिर से जो भी इंस्टॉलिंग वाली प्रोसेस हो रही थी वो कंप्लीट हो गई है। अभी हम सिंपली यहीं से इसको कर देते हैं ओपन और चलिए देखते हैं कि क्या होता है। ओपन हमने कर दिया है। तो लॉगिन होने के बाद में इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखता है। तो यहाँ कहीं पर भी आप कहीं पर भी टैप कर लेंगे तो वहाँ पर ये update इस तरीके से विजुअल नहीं है जो Omnisearch का है। तो Omnisearch, तो सर्च वाले जो ऑप्शन होता है वहीं पर आपको ये update शो होगा। तो कहाँ पर होगा, जैसे कि मेरे ये वॉच लिस्ट खोलिए, कोई भी वॉच लिस्ट आप ले सकते हैं, मतलब जैसे कि ऊपर आप देख रहे हैं ना सारी ये वॉच लिस्ट हैं, तो इनमें से कोई भी आप ले सकते हैं। और यहाँ पर लिखा है सर्च एंड ऐड, तो यहाँ पर आपको सिंपली टैप करना है। चलिए मैं जैसे ही टैप करूँगा देखिए क्या होता है अभी। अब देखिए कुछ अलग तरीके से आ रहा होगा ना। अगर आपका मोबाइल ऐप update नहीं होगा तो आप अपने में देखिएगा कैसे आ रहा है, और मैंने जब update कर लिया है तो मेरे में देखिए क्या फीचर ऐड हो गया है। तो यहाँ पर पहला आ रहा है हैशटैग, दूसरा आ रहा है एमएफ यानी कि म्यूचुअल फंड, तीसरा आ रहा है आईपीओ और चौथा आ रहा है जी सेक्टर। तो पहला जो हैशटैग वाला है उसको हम देखते हैं। तो अभी जैसे कि हम लोगों को कोई स्टॉक को सर्च करना है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मैं बार बार आईटीसी का लेता हूँ। आईटीसी आपने सर्च किया या फिर आपको कॉल और पुट या फ्यूचर्स जो भी आपको यहाँ पर सर्च करना है आप बहुत ही आसानी से सर्च कर सकते हैं। ठीक है, अब दूसरा चीज़ देखते हैं यहाँ पर एमएफ का। तो यहाँ पर एमएफ का ऑप्शन तो दिखा रहा है, सर्च तो आप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से आप बाई नहीं कर पाएंगे, ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा zerodha कॉइन के मोबाइल ऐप पर। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको zerodha का ही म्यूचुअल फंड का जो फंड आया हुआ है उसको सर्च करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो एमएफ लिखा हुआ है इसके ऊपर कर देंगे टैप। तो चलिए हमने यहाँ पर टैप कर दिया। टैप करने के बाद में यहाँ पर आप देख रहे होंगे जैसे हमने टैप किया है सारे यहाँ पर जो फंड्स हैं हमारे ऊपर से लेकर के नीचे तक शो हो रहे हैं। लेकिन अब हमें सर्च करना है। सर्च करने के लिए हम यहाँ जो सर्च वाला बटन है यहाँ पर लिखते हैं zerodha. ठीक है, जैसे हमने ये देखिए zerodha खाली लिखा है तो बहुत ही आसानी से ये सर्च होकर के आ गया है zerodha टी एल एस एस और Zerodha Nifty large mid cap two fifty index fund. तो एग्जाम्पल के तौर पर कोई भी जो फंड है उस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, जैसे कि ये नीचे वाले पे ही चलिए ऐसे क्लिक करता हूँ। तो जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे ये कहाँ देखिए हमें ले जा रहा है, हमारे zerodha कॉइन के प्लेटफॉर्म पर ले गया है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा कि वहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं और वो आपको रीडायरेक्ट कर देगा कहाँ पर, zerodha कॉइन के प्लेटफॉर्म पर। चलिए हम यहाँ पर फिर से बैक चले जाते हैं। ठीक है, तो भाई बैक जाने में कई बार हमें टैप करना पड़ा तब हम बैक आ पाए हैं। अब अगला जो ऑप्शन है हमारा आईपीओ, ये आप देख रहे होंगे। अभी यहाँ पर चलिए टैप करते हैं। जैसे ही आप टैप करेंगे तो यहाँ पर अभी नो रिजल्ट फाउंड दिखा रहा है। वो इसलिए दिखा रहा है क्योंकि यहाँ पर हमने ये zerodha लिख रखा है। अभी इसको हम डिलीट करते हैं। तो चलिए भाई यहाँ से अब इसको डिलीट करते हैं, तब देखते हैं क्या होता है। चलो डिलीट हो गया। जैसे हमने डिलीट किया तो यहाँ पर जो भी आपके I P Os ongoing होंगे, ओपन होंगे, वो सब यहाँ पर नज़र आ जाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक I P O है जो कि ओपन है और ये आपको यहाँ पर डेट दिख रहा होगा 16 नवंबर को ओपन हुआ है, 20 नवंबर तक चलेगा। उसके जो नीचे के हैं आप यहाँ पर देख रहे होंगे तो ये कब होगा, 21 नवंबर को ओपन होगा और ये 23 नवंबर को क्लोज होगा। इस तरीके से यहाँ पर आपको I P Os की वॉच लिस्ट मिल जाएगी, यानी कि इसको आप सर्च कर पाएंगे। अब अगली चीज़ है जी सेक्टर। तो जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद में जो भी इससे रिलेटेड क्वेरीज होंगी या जो भी यहाँ पर ऑटोफिल डाटा होगा वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। तो ये छोटा सा update है zerodha की ओर से zerodha Kite के लिए। अगर आप zerodha का वेब वर्जन यूज़ कर रहे होंगे तो आपको ये update वहाँ पर पहले से ही दिख रहा होगा और ये update जिसको ना मिला हो तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आने वाले समय में ये सबके लिए रोल ओवर कर दिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये update आपको कैसा लगा इसके बारे में कमेंट ज़रूर करिएगा। और जिन भी लोगों ने अभी तक zerodha के साथ में अपना डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट नहीं ओपन करवाया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको zerodha के साथ अकाउंट ओपनिंग लिंक मिल जाएगा। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे आप अकाउंट ओपनिंग पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे और वहां से बहुत ही आसानी से 20 से 25 मिनट का समय आपको लगेगा अगर आपके पास में सारे डिटेल्स होंगी, आपका अकाउंट ओपन होने की जो प्रोसेस है वो पूरा हो जाता है और 24 से 48 घंटे के अंदर आपका जो अकाउंट है वो ओपन हो जाता है अगर आपका सारा जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपने अपलोड किए हैं वो सही होते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।